नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। CITS 2020-21 के सेशन जो है स्टार्ट होना है तो उसका नोटिफिकेशन NSTI Dehradun का भी आ गया है। क्लासेस कब से स्टार्ट होनी है, पूरा वीडियो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैंने नोटिफिकेशन एक बार पढ़ के देख लिया है, ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करना मैं आपको बता दूंगा, वहीं से मैंने डाउनलोड किया है। इसमें बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है, यदि आप नहीं देखेंगे तो आपको हो सकता है वहाँ से वापस कर दिया जाए। बहुत ही स्ट्रिक्ट रूल इनने बनाए हुए हैं। क्या है वो रूल, मैं आपको पहले तो वो नोटिफिकेशन है जो वो मैं दिखा देता हूँ, कब से क्लासेस स्टार्ट होंगी, क्या रूल्स हैं, क्या लेके जाना है, क्या नहीं लेके जाना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको छोटा-छोटा बता दे रहा हूँ। बाकी आपको pdf Download करना मैं बता दूंगा, आप pdf Download कर लीजिए, अपने पास सुरक्षित रखिए और जो उसमें इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उनको स्ट्रिक्टली फॉलो करिए, वरना आपको वहाँ से वापस आना पड़ सकता है। NSTI Dehradun का है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान देहरादून का है ये NSTI Dehradun का है। आवश्यक सूचना आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है, क्या है आवश्यक सूचना कि CITS सत्र 2020-21 में राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान, इसे इंग्लिश में NSTI बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म, देहरादून में रेगुलर एडमिशन लेने वाले प्रशिक्षार्थियों के लिए आवश्यक सूचना व दिशा निर्देश यहाँ पर दिए हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो बैच बी 2020-21 का जो सत्र है वो 11 जनवरी से प्रारंभ होने वाला है। आपको अपने साथ क्या क्या के लेके जाना है, आपको जो प्रोविजनल एडमिशन रिसिप्ट आपको मिली है वो लेके जाना है। काउंसलिंग फ़ीस जो आपने हज़ार रुपये दी है उसकी रिसिप्ट आपने जमा की होगी, उसकी एक कॉपी और आप निकाल लीजिएगा, तो वो आपको लेके जाना है। एडमिट कार्ड लेके जाना है एंट्रेंस एग्जाम का, CITS के एंट्रेंस एग्जाम जो आपने दिया है उसका एडमिट कार्ड लेके जाना है। मार्कशीट लेके जानी है टेंथ की और ट्वेल्थ की, और मार्कशीट लेके जानी है ITI की या फिर डिप्लोमा वालों के लिए। और OBC का जिसका भी कैटेगरी से जो बिलोंग करता है वो अपनी कैटेगरी का सर्टिफिकेट लेके जाएगा। साथ में जो अपीयरिंग वाले छात्र हैं, जो अभी ITI के अपीयरिंग हैं, उन्हें अपना बोनाफाइड सर्टिफिकेट बनाना बनवाना पड़ेगा। जो भी वो इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं वहाँ के प्रिंसिपल प्रधानाचार्य से एक बोनाफाइड उनको बनवाना पड़ेगा। ये चीज़ उनको एज ए सर्टिफिकेट लेके जानी है। अब जो और भी बहुत सारी बातें हैं जिसमें सबसे महत्वपूर्ण बात जो मुझे लगी, ये पॉइंट नंबर थ्री आप देख सकते हैं। पॉइंट नंबर वन और टू तो यही बताया, सरकार के जो कोविड नाइन्टीन के जो दिशा निर्देश हैं उनको फॉलो करना है, यदि किसी ने नहीं फॉलो किया तो उसको कार्रवाई की जाएगी। पॉइंट नंबर थ्री आप देख सकते हैं कि सभी प्रशिक्षार्थियों को संस्थान परिसर में प्रवेश के समय अपनी कोरोना की नवीनतम R T dash P C R test की निगेटिव रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत करना है। मतलब आपको जब वहाँ पर जाएंगे तो आप अपनी लेटेस्ट R T P C R corona test करा के जाएंगे और वहाँ पर उसकी नेगेटिव आप रिपोर्ट लेके जाएंगे, वो भी लेटेस्ट, तभी आपको प्रवेश जो होगा वो संस्थान में दिया जाएगा, अन्यथा की स्थिति में आपको संस्थान में घुसने ही नहीं दिया जाएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। पॉइंट नंबर थ्री, ये आप डाउनलोड कर लेना पीडीएफ, मैं आपको बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है, आप डाउनलोड करके रख लीजिए। और उसको और भी पॉइंट्स इसमें दिए हैं, मैं एक एक करके और भी बता दे रहा हूँ कि एक ये देखिए पॉइंट नंबर फोर जो है वो भी इम्पोर्टेंट है कि कोविड नाइन्टीन के कारण इस बार संस्थान में जो छात्रावास हैं, जो पुरुष प्रशिक्षार्थी हैं, उनकी जो सीट हैं वो लिमिटेड सीट हैं, तो जिसकी प्रवेश परीक्षा में जितने ज़्यादा नंबर आए हैं उसके बेस पे और आरक्षण के बेस पे आपको पुरुष कैंडिडेट जो हैं उनको सीट वहाँ पर दी जाएंगी। जिन छात्रों को छात्रावास नहीं मिलेगा वो स्वयं के खर्चे पे बाहर रहेंगे। और बाकी यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जो महिलाएं हैं, जो मतलब फीमेल कैंडिडेट है, उनके लिए यहाँ पर लिखा है महिला प्रशिक्षार्थियों के लिए छात्रावास की सुविधा नहीं है। तो यहाँ पर जो फीमेल कैंडिडेट हैं जिसका भी एडमिशन यहाँ पर हुआ है तो उनको हॉस्टल नहीं मिलेगा, वो बाहर यहाँ पर रहेंगे, बाहर अपने खर्चे से, स्वयं के खर्चे पर रहेंगे। और, और भी एक इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर यह कि कोविड नाइन्टीन के कारण इस बार छात्रावास में जो लोग रहेंगे उनको मैस की सुविधा यहाँ पर उपलब्ध नहीं होगी। तो ये जो भी पीडीएफ है, जितनी नियम व शर्तें लिखी हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। तो आपको अगर कोई छात्रावास किसी को मिल भी जाता है तो वो स्वयं के खर्चे से बाहर से खाना खाएगा, बाहर से मैस की सुविधा वहाँ पर नहीं रहेगी। और फिर यहाँ पर लिखा है कि जितने भी प्रशिक्षार्थी हों वो अपना मोबाइल लेके जाएं तो उसमें आरोग्य सेतु ऐप को ज़रूर इंस्टॉल करके और उसको अपडेट करते रहना है, अपडेट करके लेके जाना है वहाँ पर। और भी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, जैसे जो प्रशिक्षार्थी छात्रावास के बाहर रहेंगे तो उन्हें, जो बाहर रहते हैं संस्थान के, तो उन्हें छात्रावास में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, उन्हें सीधे जहां वो आएंगे, ट्रेनिंग जहां पर होगी, एकेडमिक सेक्शन होगा, प्रशासनिक भवन, वहीं तक वो जा सकेंगे, उन्हें छात्रावास में जाने की अनुमति नहीं होगी। फिर यहाँ पर लिखा पॉइंट नंबर टेन आप पढ़ सकते हैं कि सभी प्रशिक्षार्थियों को आवश्यक मात्रा में फेस मास्क लेके जाना है, फेस शील्ड और आवश्यक सैनिटाइज़र आदि लेकर जाना है। और यहाँ पर आगे आप भी पॉइंट पढ़ सकते हैं इलेवन, प्रशिक्षण के दौरान सैनिटाइज़र की व्यवस्था उपलब्ध कराई जाएगी, जब हम वहाँ पर जाएंगे तब की बात है ये। और प्रशिक्षण के दौरान किसी भी प्रशिक्षार्थी को बीमार होने की स्थिति में तत्काल उसे अस्पताल में दाखिल किया जाएगा। ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। फिर आगे आप पॉइंट नंबर थर्टीन भी पढ़ सकते हैं कि ऐसे प्रशिक्षार्थी जिसका परिवार का कोई सदस्य कोविड से संक्रमित है वो संस्थान में ना आए, ये इसमें लिखा गया है। और सभी प्रशिक्षार्थियों को संस्थान में प्रवेश के समय एक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करने होंगे।
और बाकी आपको ये सारी चीज़ें हैं कि छः फीट की दूरी बनाए रखना है, फेस मास्क, फेस कवर ये सब रखना है, साबुन से बार बार हाथ धोना है, सांस संबंधी बीमारी नहीं होनी है, छींकना ऊँकना नहीं है, थूकना नहीं है, आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करना है, ये सारी चीज़ें दी हैं। बाकी आप फ़ीस का विवरण मैंने जो बताया था वही यहाँ पर भी फ़ीस का विवरण है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस मतलब जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए फ़ीस जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है पचास रुपये, एडमिशन फ़ीस है सौ रुपये है, ट्यूशन फ़ीस है अठारह सौ है। ये जो है एक साल की फ़ीस पूरा इनने कर दिया है। एग्जामिनेशन फ़ीस सौ रुपये है, कॉशन मनी रिफंडेबल ढाई सौ है, लाइब्रेरी फ़ीस बीस रुपये है, जिमखाना फ़ीस सौ रुपये। ऐसे आप देख सकते हैं टोटल आपका अड़तीस सौ पैंतालीस रुपये बनता है, जिसमें आपको क्या करना है कि इसमें से जो एक हज़ार रुपये आप पे कर चुके हैं काउंसलिंग फ़ीस वो माइनस कर लिया जाएगा। S C S T P H की कैटेगरी के लिए यहाँ पर आप फ़ीस देख सकते हैं, टोटल तेईस सौ पैंतालीस फ़ीस है, जिसमें से एक हज़ार रुपये माइनस कर लिया जाएगा। ये जो हॉस्टल फ़ीस है ये जिसे मिलेगा उसी के लिए अप्लीकेबल होगा, जिसे नहीं मिलेगा उसके लिए ये भी फ़ीस माइनस हो जाएगी, इसको भी अप्लीकेबल नहीं किया जाएगा। और हॉस्टल डिपॉजिट फ़ीस ये भी जो हॉस्टल लेगा उसी को ये दो फीस देनी है, जो नहीं जिसे मिलेगा उसे ये दो फीस नहीं देनी है। फिर आगे इसमें और बात कर लेते हैं कि छात्रावास के भी बहुत सारे नियम हैं कि जितना भी कोविड के गाइडलाइंस है वो सारी फॉलो करनी है आपको। प्रत्येक प्रशिक्षार्थियों को आवंटन कक्ष के बाहर नहीं जाना है, किसी के क्लोज कांटेक्ट में नहीं आना है और कोरोना से सुरक्षा का पूरा ध्यान रखना है। बार बार आप परिसर में जाएंगे तो ये सब चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं। बाकी यहाँ नीचे यहाँ पर देख सकते हैं कि अतः इस संस्थान में CITS बैच दो हज़ार सत्रह दो हज़ार बीस इक्कीस में एडमिशन लेने वाले सभी प्रशिक्षार्थियों को अपने सभी आवश्यक कागजों सहित दिनांक 11 जनवरी 2020 को संस्थान में रिपोर्ट करना सुनिश्चित करें। दिनांक 11 जनवरी 2021 को ही शुल्क आदि जमा कराने की प्रक्रिया शुरू होगी। छात्रावास आवंटन में तीन चार दिन का समय लग सकता है, तो जो तीन चार दिन का समय लगेगा तब तक आपको अपने खर्चे पर बाहर रहना है। वो सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं, आप लोग पढ़ सकते हैं। फिर आप यहाँ पर लिखा है नीचे कुछ फॉर्म भी दिया है, नीचे फॉर्म मैं आपको दिखा देता हूँ, उनको आपको साफ साफ हैंड राइटिंग में भरकर कोई कटपिट नहीं करनी है और दो नवीनतम फोटो लगाकर अपने साथ लेके आएँ। तो आप ये जो यहाँ पर फॉर्मेट दिया है इसका फॉर्मेट का आप प्रिंट करके इसको आप भर लेना। भर लेने के बाद इसमें आप फ़ोटो चिपका लेना और ये सिंपल सा फॉर्मेट है, इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये फ़ीस वगैरह भी यहाँ पर दी हुई है। फिर यहाँ पर ये कॉशन मनी, जिम खाना, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। ये ये एक मेडिकल सर्टिफिकेट इन लोगों ने अटैच किया है, तो इस सर्टिफिकेट को भी आप पहले से ही यहाँ पर जो है सर्टिफिकेट, ये मेडिकल सर्टिफिकेट का प्रिंट आउट करवा के और यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर से साइन करवा के और लेके जाना है। तो ये सारी चीज़ें आप कर लेना। एनएसटीआई देहरादून की गाइडलाइंस बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, आप लोग बिल्कुल ध्यान रखना इसको। इस एन की जो भी बच्चे इसमें एडमिशन लिए हैं वो बच्चे इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड कैसे करना है मैं आपको बता दे रहा हूँ। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, एन एस टी आई और फिर लिखेंगे देहरादून, एन एस टी आई मैं लिख लेता हूँ, फिर Dehradun D E Dehra Dehradun dot D G T dot G O V dot in, इस पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आप नीचे जाएंगे स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर आप व्हाट्स न्यू, इस पर जैसे ही मैं यहाँ पर देख सकता हूँ व्हाट्स न्यू पे, तो ये आ रहा है CITS 2020-21 admission guidelines at N S T I Dehradun. तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो पीडीएफ है वो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है, आप लोग डाउनलोड कर लेना। मैं जो डाउनलोड किया हुआ है उसी को खोल लेता हूँ अभी। तो जैसे मैंने खोला तो वही पीडीएफ देखिए, अभी जो मैंने आपको पूरा बताया है वही पूरी पीडीएफ है। तो आप इसको डाउनलोड कर, आशा करता हूं कि आप लोगों को इसको डाउनलोड करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर भी आपको कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आप हम आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो बस इतना ही, धन्यवाद।